Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा level two SST यानी कि सामाजिक अध्ययन के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों टॉप पंद्रह मॉडल पेपर है वो मैं परीक्षा तक आपको करवाऊंगा, जिसमें आज अपना पहला नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों इस मॉडल पेपर में आपको 150 प्रश्न मिलेंगे। सबसे पहले अपन सामाजिक अध्ययन के 60 प्रश्न करेंगे, उसके बाद में अपन बाल विकास के 30 प्रश्न, हिंदी के 30 प्रश्न और संस्कृत के 30 प्रश्न करेंगे। ठीक है दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और भी दोस्तों मैंने आपको रीट भर्ती परीक्षा के लिए और भी मॉडल पेपर करवा रखे हैं, तो दोस्तों अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Reet SST Model Paper के नाम से, वहाँ फोल्डर बना हुआ है। ठीक है, हूबहू ऐसा ही पेपर आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। पंद्रह दिन में पंद्रह मॉडल पेपर करवाऊंगा, याद रखना आपको। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर इक्यानवे से 150 तक अपन सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन देख रहे हैं। देखिए पहला प्रश्न, संकट काल की घोषणा प्रवर्तन में हो तो संसद विधि द्वारा एक बार में विधानसभा का कार्यकाल कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। संकट काल की घोषणा प्रवर्तन में हो तो संसद विधि द्वारा एक बार में विधानसभा का कार्यकाल कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें एक बार में केवल एक वर्ष के लिए ही कार्यकाल बढ़ा सकती है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए कम से कम आपको सामाजिक अध्ययन में के साठ प्रश्नों में से आपके कम से कम पचास प्रश्न सही होने चाहिए। ठीक है, आगे देखिए इसमें भारत में आधुनिक त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ कब हुआ? सभी को पता होगा, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का जो शुभारंभ है ये हुआ था दोस्तों नागौर जिले के बगदरी ग्राम में। और कब हुआ था? तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार्ल्स वुड का डिस्पैच। दोस्तों चार्ल्स वुड का डिस्पैच, अब ये है क्या? तो दोस्तों ये सर चार्ल्स वुड है, ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे और भारत में भावी शिक्षा के लिए इन्होंने एक योजना तैयार की, की थी और योजना तैयार करने के बाद में इन्होंने अपना सुझाव पत्र है वो लॉर्ड डलहौजी जो उस समय गवर्नर जनरल थे, ठीक है, उनके पास में भेजा था अठारह सौ चौपन ईस्वी में। और उसी जो सुझाव पत्र को दोस्तों घोषणा पत्र कहते हैं और भारतीय शिक्षा, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है?
संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है अनुच्छेद 217 एक के अनुसार। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है अनुच्छेद 217 एक के अनुसार। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्य के कार्यों के संपादन में सहायता व परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा? बताइए दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कौन से अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में सहायता व परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा? ये कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये है अनुच्छेद चौहत्तर में, यानी कि अनुच्छेद 74 में। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करता है? तो ये करता है दोस्तों अनुच्छेद, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत? तो ये अनुच्छेद 75 के अंतर्गत प्रधानमंत्री की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, यदि कोई सॉरी यहाँ पे देखिए, यदि कोई व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं है तो उसे कितने समय में संसद सदस्य बनना अनिवार्य है? बताइए दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यदि कोई व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद का सदस्य नहीं है तो उसे कितने समय में संसद सदस्य बनना अनिवार्य है? तो छह महीने के अंदर उसे संसद सदस्यता लेनी पड़ती है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका वाले राज्य में राज्य विधानमंडल के निम्नांकित में कौन से अंग होते हैं? जैसे संसद के कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे बात हो रही है द्विसदनीय व्यवस्थापिका की, यानी कि राज्य में विधान परिषद है, ठीक है। तो दोस्तों राज्य में राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, इन तीनों से मिलकर ही राज्य विधानमंडल बनता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, एक दो तीन तीनों इसमें क्या है, सही है। आगे देखिए 99 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए संविधान के स्रोतों की सूचियों का मिलान कीजिए। संविधान के स्रोतों की सूचियों का मिलान कीजिए। बताइए दोस्तों कौन सी चीज कहाँ से ली गई है? बहुत ही शानदार प्रश्न आप इसको कह सकते हैं दोस्तों। देखिए मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं अमेरिका से। नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं दोस्तों, बताइए, ये आयरलैंड से लिए गए हैं। कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से लिए गए हैं।
गणतंत्र व्यवस्था ये दोस्तों फ्रांस से लिए गए हैं और संसदात्मक व्यवस्था है ये ब्रिटेन से ली गई है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें तीन नंबर का ऑप्शन, जिसमें तीन एक चार दो दे रखा है, ये बिल्कुल सही है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए आधुनिक त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय निम्न में से किस समिति को जाता है? आधुनिक त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय निम्न में से किस समिति को जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बलवंत राय मेहता समिति को जाता है। ठीक है, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय किसे जाता है? बलवंत राय मेहता समिति को। राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 101 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उपभोक्ता अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में व्यक्ति शब्द में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? उपभोक्ता अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में व्यक्ति शब्द में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो देखिए कौन शामिल है? तो दोस्तों इसमें पंजीकृत या अपंजीकृत फर्म, संयुक्त हिंदू परिवार, सहकारी संस्था, व्यक्तियों का कोई संघ चाहे समितियों के पंजीयन अधिनियम अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत नहीं हो। ये सारे के सारे दोस्तों उपभोक्ता अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में व्यक्ति शब्द में शामिल हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन, जिसमें एक दो तीन चार दे रखा है, चारों ही सही है, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। एक सौ दो नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए हमारे देश में कितनी लोकसभा सीटों के लिए जनता सीधे मतदान कर सांसदों का चुनाव करती है? बताइए, हमारे देश में कितनी लोकसभा सीटों के लिए जनता सीधे मतदान कर सांसदों का चुनाव करती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पाँच सौ तियालीस। पाँच सौ तियालीस सांसदों का चुनाव करती है सीधे मतदान द्वारा जनता। दोस्तों दो सदस्य राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनीत किए जाते हैं और राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति द्वारा। ठीक है, यानी कि संसद में टोटल चौदह सदस्य है वो राष्ट्रपति मनोनीत करता है। राइट आंसर इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ तीन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सूची फर्स्ट में आपातकालीन शक्तियां हैं और सूची सेकंड में संबंधित अनुच्छेद। ठीक है, अपने को क्या करना है, सुमेलित करना है, ये बताना है कि कौन सा अनुच्छेद किससे संबंधित है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में आपातकाल है, ये कौन सी कौन से अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो दोस्तों ये अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत लगाया जाता है। ठीक है, युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। और देखिए किसी राज्य में संवैधानिक संकट उत्पन्न होने पर आपातकाल है, ये दोस्तों अनुच्छेद 356 के तहत लगाया जाता है। और राष्ट्र में वित्तीय संकट आने पर वित्तीय आपातकाल है, ये अनुच्छेद 360 में लगाया जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार, दो तीन, सॉरी, दो तीन एक। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अध्यापकों का निर्वाचक मंडल विधान परिषद में कितने सदस्यों का निर्वाचन करते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइए। अध्यापकों का निर्वाचक मंडल विधान परिषद में कितने सदस्यों का निर्वाचन करते हैं? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें, बताइए कौन सा? तो वो है दोस्तों एक बटा बारह। तो इसमें राइट आंसर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से सत्य है, सत्य कौन सा है वो अपने को बताना है। सिर्फ एक ही सत्य है, बाकी तीन इसमें गलत दे रखे हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे ग्राम पंचायत में प्रधान नहीं होता, कौन होता है? सरपंच, ठीक है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर देखिए पंचायत समिति में प्रधान होता है, बिल्कुल सही है। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बाकी और इसमें गलत दे रखे हैं सारे के सारे, ठीक है। पंचायत समिति में प्रधान होता है, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 106 नंबर प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित गलत कथन का चयन कीजिए। तो दोस्तों नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित गलत कथन का अपने को क्या करना है, चयन करना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक वर्णन है। संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक वर्णन है, ठीक है, बिल्कुल सही है। नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य है, तो दोस्तों ये वाद योग्य नहीं है, ये गलत दे रखा है यहाँ पे। तो अपना दूसरा नंबर का जो ऑप्शन है वो अपना राइट आंसर हो जाएगा, ये गलत कथन है। बाकी आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है। अनुच्छेद चौवालीस समान सिविल संहिता की स्थापना का प्रयास करेगा, ये भी बिल्कुल सही है। दो नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 107 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के खाते पर बैंक अधिविकर्ष की सुविधा प्राप्त होती है? बताइए। निम्नलिखित में से किस प्रकार के खाते पर बैंक अधिविकर्ष की सुविधा प्राप्त होती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है चालू खाते में। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आर्सेनिया किस महाद्वीप का अन्य नाम है? आर्सेनिया किस महाद्वीप का अन्य नाम है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है वो कौन सा है, ये तो सभी को पता होगा। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है इसमें दोस्तों धौलपुर राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें नौ गम में राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो जोड़ती है। नौ गम में राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो जोड़ती है, किसको किससे जोड़ती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये सदिया को दुबरी से जोड़ती है, सदिया को दुबरी से जोड़ती है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले में? सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है तो ये दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, जयपुर में है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 112 नंबर का प्रश्न सही सुमेलित है, कौन सा एक सही सुमेलित है वो अपने को बताना है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ। देखिए अणुशक्ति खनिज यूरेनियम, थोरियम और बेरिलियम, ये दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत है यह हुई थी दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा वो है कंचनजंगा। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सुमेलित कीजिए, एक तरफ है त्रिवेणी संगम, दूसरी तरफ है संबंधित नदियां। राजस्थान में चार त्रिवेणी संगम है, ठीक है, एक है नवाटापरा बेणेश्वर धाम डूंगरपुर, दूसरा है बिंगोद भीलवाड़ा, तीसरा है रामेश्वर घाट और चौथा है राजमहल। ठीक है, अब देखिए जो बेणेश्वर धाम है वहां पर तो सोम माही जाखम का त्रिवेणी संगम होता है, तो ये नवाटापरा ये पहले का पहला इसमें क्या हो गया, सही सुमेलित हो गया। ठीक है, और देखिए बिंगोद भीलवाड़ा, बिंगोद भीलवाड़ा में दोस्तों मेनाल बेडच और बनास, बनास बेडच और मेनाल का त्रिवेणी संगम है बिंगोद भीलवाड़ा में। रामेश्वर घाट है सवाई माधोपुर में दोस्तों चंबल बनाई सीप, सॉरी सॉरी चंबल बनास सीप का त्रिवेणी संगम होता है। तो दोस्तों ये हो जाएगा इसमें चंबल बनास सीप। राजमहल टोंक में दोस्तों देखिए डाई खारी और बनास, बनास डाई खारी का त्रिवेणी संगम होता है राजमहल में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक तीन चार दो, सॉरी इसमें देखिए राजमहल, ठीक है एक तीन चार दो, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है एक तीन चार दो। Sorry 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 इसमें देखिए राजमहल में दोबारा देखिए इस प्रश्न को, नवाटापरा, नवाटापरा में दोस्तों सोमाई जाखम का त्रिवेणी संगम है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देखिए बिंगोद भीलवाड़ा में, बिंगोद भीलवाड़ा में मेनाल बेडच बनास का त्रिवेणी संगम है। रामेश्वर घाट है दोस्तों, रामेश्वर घाट में दोस्तों डाई खारी और बनास का त्रिवेणी संगम है। और राजमहल टोंक में दोस्तों चंबल बनास सीप का त्रिवेणी संगम है। राइट आंसर इसका एक तीन चार दो हो जाएगा, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 116 नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से सत्य कथन बताइए। दोस्तों सत्य कथन अपने को यहाँ पर बताना है, चार में से सिर्फ एक ही सत्य है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए बंगाल की खाड़ी में स्थित 36 द्वीपों का समूह समूह है लक्षद्वीप कहलाता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है। और देखिए इसमें अंडमान में स्थित इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिण द्वीप है। और चौथा देखिए कन्याकुमारी केरल में स्थित है, जो भारत का दक्षिणतम बिंदु है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या बताना है अपने को, इसमें सत्य कथन बताना है। तो दोस्तों इसमें 36 द्वीपों का समूह है, ये भी गलत हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बेरन द्वीप है, ये भारत का सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। लक्षद्वीप है ये अरब सागर में है और इंदिरा पॉइंट निकोबार ये दोस्तों सबसे दक्षिणतम पॉइंट है और कन्याकुमारी है ये तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सिर्फ और सिर्फ इसमें एक ही सत्य है, दो ही ज्वालामुखी है भारत में, एक बेरन और एक नारकोंडम। नारकोंडम है वो सुसुप्त है और बेरन है ये सक्रिय ज्वालामुखी है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए राज्य की पहली चीनी मिल है, राज्य की पहली चीनी मिल कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें the Mewar sugar mills limited, Bhopal Sagar Chittorgarh, ठीक है। राजस्थान की पहली शक्कर मिल 1932 में चित्तौड़गढ़ जिले के भूपाल सागर में निजी क्षेत्र में स्थापित हुई थी, जो वर्तमान में बंद है। राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सर्वाधिक खनिजों का भंडार कहाँ स्थित है? सर्वाधिक खनिजों का भंडार दोस्तों झारखंड में स्थित है, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए पृथ्वी पर्वतों पर निवास करने वाले लोगों का मुख्य व्यवसाय है, तो मुख्य व्यवसाय क्या है? तो वो है दोस्तों पशुपालन करना। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए पश्चिमी राजस्थान में मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए कहां पर काजरी की स्थापना की गई? बताइए। मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए काजरी की स्थापना है वो कहां पर की गई? तो वो ये जोधपुर में की गई।
राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, काजरी मतलब केंद्रीय शुष्क अनुसंधान केंद्र जोधपुर में है। आगे देखिए, नीचे दिए गए ग्रहों में से कौन से बाह्य ग्रह है? बताइए कौन से बाह्य ग्रह हैं? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, बृहस्पति, नेपच्यून, वरुण, शनि और अरुण, ये चारों हैं, ये दोस्तों बाह्य ग्रह हैं। राइट आंसर इसमें चार नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, उपरोक्त है सभी। आगे देखिए, क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें अफ्रीका। राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, पत्रकारिता के भीष्म पितामह के नाम से जाना जाता है। पत्रकारिता के भीष्म पितामह के नाम से किसे जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पंडित जाबरमल शर्मा को पत्रकारिता के भीष्म पितामह के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए 124 नंबर प्रश्न है, पुलवामा हमला कब हुआ था? बताइए दोस्तों, पुलवामा हमला कब हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों 14 फरवरी 2019 को। ठीक है, 14 फरवरी 2019 को पुलवामा हमला हुआ था। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एडवर्ड सप्तम के राज्यारोहण समारोह में के समय उदयपुर के किस महाराणा को आमंत्रित किया गया था? एडवर्ड सप्तम के राज्यारोहण समारोह के समय उदयपुर के किस महाराणा को आमंत्रित किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें महाराणा फतेह सिंह। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तलवार बंदाई एक था। बताइए, तलवार बंदाई एक था, क्या था तलवार बंदाई? तो दोस्तों ये एक प्रकार का कर था, ठीक है, और कर भी कौन सा? तो ये उत्तराधिकारी शुल्क था। विवाह शुल्क कौन सा था? तो वो था चंवरी कर। ये तलवार बंदाई है, ये उत्तराधिकारी शुल्क है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, देखिए दामना नामक आभूषण स्त्रियां कहाँ धारण करती है? दामना नामक आभूषण है ये कहाँ पर धारण करती है? तो दोस्तों ये अंगुलियों में धारण किया जाता है। ठीक है, दामना नामक आभूषण, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, निम्नांकित जातियों या जनजातियों या पंथों व उनके नृत्यों को सुमेलित कीजिए। बताइए कौन सा नृत्य किससे संबंधित है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे गैर नृत्य, गैर नृत्य है ये दोस्तों भील जाति का नृत्य है। ठीक है, ये भील जाति का नृत्य है। यहाँ पे देखिए कच्ची घोड़ी नृत्य, ये दोस्तों शेखट शेखावाटी के बावरिया का नृत्य है। शंकरिया नृत्य है ये दोस्तों कालबेलिया जाति का नृत्य है। और अग्नि नृत्य है ये जसनाती संप्रदाय का नृत्य है। राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, इसमें चारों ही क्या है सही सुमेलित हैं, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा?
एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, ऋग्वेद में निशक नामक किस धातु के सिक्कों के संकेत मिलते हैं? बताइए। ऋग्वेद में निष्क नामक किस धातु के सिक्कों के संकेत मिलते हैं? राइट आंसर हो जाएगा इसमें, वो है दोस्तों इसमें सोना। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, गोद निषेध प्रथा किसके द्वारा चलाई गई? गोद निषेध प्रथा है ये किसके द्वारा चलाई गई? तो ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा चलाई गई गोद निषेध प्रथा, याद रखना आपको, ठीक है। यानी कि जिन देसी राजाओं के अपनी संतान नहीं थी उन्हें पुत्र गोद लेने से रोका गया। इस नीति के प्रभाव में दोस्तों काफ़ी सारे क्षेत्र हैं वो आए थे, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है लॉर्ड डलहौजी, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान का प्रथम किसान आंदोलन था, बताइए। तो दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन है, ये प्रथम किसान आंदोलन था जिसकी शुरुआत अठारह सौ सत्तानवे में हुई थी और ये उन्नीस सौ इकतालीस तक चला था। आगे देखिए, सारंगपुर का युद्ध किन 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 के मध्य हुआ था? दोस्तों सारंगपुर का युद्ध है ये महाराणा कुंभा और महमूद खिलजी के बीच में हुआ था, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आनंद मंदिर कहाँ स्थित है? बताइए। आनंद मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है इसमें बर्मा में, म्यांमार, बर्मा स्थित है दोस्तों, बर्मा में ये स्थित है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, प्राचीन काल में किस देश में मम्मीज को भारतीय मलमल में लपेट कर रखा जाता था? बताइए। प्राचीन काल में किस देश में मम्मीज को भारतीय मलमल में लपेट कर रखा जाता था? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें, बताइए। तो वह है दोस्तों इसमें मिस्र में। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 135 नंबर का प्रश्न है, इन महलों और भवनों को देखकर लगता है कि इन्हें मनुष्य ने नहीं देवताओं ने बनाया है, यह कथन किसका है? बताइए। इन महलों और भवनों को देखकर लगता है कि इन्हें मनुष्य ने नहीं देवताओं ने बनाया है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों ये कथन है फायान का कथन है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। ये चंद्रगुप्त के समय चीनी यात्री था जो आया था फायान, ठीक है। आगे देखिए, बौद्ध धर्म का अंतिम लक्ष्य क्या है? बौद्ध धर्म का अंतिम लक्ष्य है वो क्या है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें निर्वाण। तो इसमें चार नंबर सॉरी दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा निर्वाण। आगे देखिए, चोल प्रशासन में भूमि की उपज का लगभग कितना भाग सरकार को लगान के रूप में मिलता था? चोल प्रशासन में भूमि की उपज का लगभग कितना भाग सरकार को लगान के रूप में मिलता था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें एक बटा छः, दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, रामायण महाभारत तथा मनु संहिता का वर्तमान रूप में संकलन किस काल में हुआ था? बताइए।
रामायण, महाभारत तथा मनुस्मृति मनुसंहिता का वर्तमान रूप में संकलन किस काल में हुआ था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें गुप्त काल में। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गुप्त काल में। 139 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, सीखने के प्रतिफल में क्या सम्मिलित है? सीखने के प्रतिफल में क्या सम्मिलित है वो बताना है अपने को। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, बच्चों का किस प्रकार का सीखना आवश्यक है, वे मापदंड सीख वे मापदंड जिनसे सीखने को मापा जा सके, सीखने के प्रतिफल संरक्षक विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्यों, राज्य स्तर के शिक्षा अधिकारियों को भी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने में उनकी भूमिका के प्रति सतर्क और जिम्मेदार बनाता है। ये सारे के सारे सही है, इसमें राइट आंसर इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रायोगिक ज्ञान का सिद्धांत इनके द्वारा पेश किया गया था। बताइए किनके द्वारा पेश किया गया था प्रायोगिक ज्ञान का सिद्धांत है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें डेविड कोल्ब के द्वारा। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, वह मूल्यांकन जो किसी व्यक्ति के ज्ञान और कौशल की तुलना किसी विशेष समूह के ज्ञान और कौशल से करता है। वह मूल्यांकन जो किसी व्यक्ति के ज्ञान और कौशल की तुलना किसी विशेष समूह के ज्ञान और कौशल से करता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों अनिर्देशित मूल्यांकन। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, डब्ल्यू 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 का तात्पर्य क्या है, फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों world wide web. Right answer हो जाएगा वर्ल्ड वाइड वेब। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो वो है इसमें दूसरा नंबर का, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें एक सौ तियालीस नंबर का प्रश्न है, वर्ल्ड वाइड वेब संकल्पना किसने बनाई थी? तो दोस्तों ये नाम दिया था किसने? तो दोस्तों टिम बर्नर्स-ली ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए, विद्यार्थियों को विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? विद्यार्थियों को विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? तो दोस्तों क्यों सीखना चाहिए? क्योंकि दोस्तों यह समझने के लिए कि मुद्दे उनकी खुद की ज़िंदगी से कैसे जुड़े हुए हैं। तो इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 145 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मुद्रित सामग्री का एक प्रकार नहीं है? निम्नलिखित में से कौन मुद्रित सामग्री का एक प्रकार नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनुशिक्षकीय। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें इतिहास पढ़ाते वक्त वंशावली चार्ट का प्रयोग होता है। इतिहास पढ़ाते समय वंशावली चार्ट का प्रयोग होता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चिन्हित करने के लिए, अनुक्रम एवं प्रक्रियात्मक संबंधों को दर्शाने के लिए, एक कालक्रमिक रूपरेखा देने के लिए। ये सही है, चौथा इसमें गलत है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए बी सी, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान के पाठ्य चर्चा को अधिक समावेशी बनाने में निम्न में से कौन सहायक हो सकता है? तो कौन सहायक हो सकता है? तो दोस्तों देखिए, पाठ्य चर्चा को जेंडर संबंधित मुद्दा से जोड़ना, ठीक है, और विभिन्न स्रोतों को शामिल करना आधिकारिक एवं निम्न वर्गीय प्रसंगों प्रसंगों से, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एक ए और सी दोनों सही है। राइट आंसर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए एक सौ अड़तालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित सिद्धांत किसने दिया है? तो निम्नलिखित सिद्धांत है ये किसने दिया है वो अपने को बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सभी बच्चे विकास के समान अनुक्रम से गुजरते हैं लेकिन विभिन्न दरों से, इसलिए शिक्षक को पूरी तरह से कक्षा के लिए नहीं बल्कि व्यक्तिगत बच्चों को सॉरी व्यक्तिगत बच्चों और छोटे समूहों के लिए गतिविधियों की योजना बनानी चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा जीन पियाजे का एक कथन है, ये सिद्धांत है, ठीक है। राइट आंसर इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 49 नंबर प्रश्न है, एक शिक्षक व्याख्या देते हैं कि प्रयोगों के दौरान एक से अधिक विधियों का उपयोग करके परिणामों को सत्यापित किया जा सकता है, इससे वैज्ञानिक स्वभाव की कौन सी विशेषता का बोध होता है, बताइए। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसमें गहन चिंतन, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में नाटकीय रूपांतरण का प्रमुख उद्देश्य निम्न कराना होता है, बताइए। सामाजिक विद्वान के शिक्षण में नाटकीय रूपांतरण का प्रमुख उद्देश्य निम्न कराना होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बोध, एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। देखिए ये साठ प्रश्न तो मैंने आपको सामाजिक अध्ययन के करवाए हैं। अब अपन दोस्तों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के तीस प्रश्न करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए आपको पता चल गया होगा कि साठ में से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। देखिए पहला प्रश्न बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का, विकास कभी नहीं रुकता, यह कथन निम्न सिद्धांत पर जोर देता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों निरंतरता, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अवस्था को क्वेश्चनिंग एज के साथ साथ गैंग एज भी कहा जाता है, बताइए कौन सी अवस्था को क्वेश्चनिंग एज के साथ साथ गैंग एज भी कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें पश्च बचपन, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें तीन नंबर का प्रश्न है, पारिस्थितिक प्रणाली सिद्धांत जो मूल रूप से उरी बोफ्रेन ब्रेनर द्वारा तैयार किया गया है, चार प्रकार के नेस्टेड पर्यावरण प्रणालियों को निर्दिष्ट करता है जिन्हें भी कहा जाता है। तो दोस्तों उन्हें क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों क्या कहा, मानव पारिस्थितिकी कहा जाता है उसको। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महीनों की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्यों में बोलना शुरू कर देते हैं। यानी कि कितने महीनों की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्यों में बोलना शुरू कर देते हैं? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है अपना इसमें, तो वो है 18 से 24 महीने का। तो इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इस अवस्था को मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है। इस अवस्था को मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बाल्यावस्था को मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है। अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बालक के शारीरिक विकास के लिए। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? वो है बालक के शारीरिक विकास के लिए। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का दूसरा नाम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों निमित्तिक अनुबंधन। राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, स्किनर के सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत को क्रिया प्रसूत या निमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत कहते हैं, यह भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए, प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत के प्रदाता हैं कौन है? प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत के प्रदाता हैं। बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों हल, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सामाजिक पुनर्बलक का उदाहरण नहीं है? बताइए, निम्न में से कौन सामाजिक पुनर्बलक का उदाहरण नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो वो है बच्चे को टॉफी या खाद्य पदार्थ देना। राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, शास्त्रीय अनुबंधन पर इवान पावलोव के प्रसिद्ध प्रयोग में तटस्थ प्रेरणा क्या थी? बताइए। क्लासिक कंडीशनिंग पर इवान पावलोव के प्रसिद्ध प्रयोग में तटस्थ प्रेरणा क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है घंटी। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मास्लो के अनुसार मानव आवश्यकता के उपक्रम में सबसे ऊंचा स्थान किसका है?
मास्लो के अनुसार मानव आवश्यकता में आवश्यकता के उपक्रम में सबसे ऊंचा स्थान किसका है? बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें आत्मसिद्धि की आवश्यकता। राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का प्रस्ताव किसने रखा? तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का प्रस्ताव किसने रखा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केटेल ने। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा केटेल। आगे देखिए, कुछ लोग नए लोगों में आसानी से समायोजित हो जाते हैं क्योंकि उनमें है उच्च। कुछ लोग नए लोगों में आसानी से समायोजित हो जाते हैं क्योंकि उनमें है उच्च क्या? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सांवेगिक लब्धि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्न में निम्नलिखित में से किसको मनोविश्लेषण के पिता के रूप में वर्णित किया गया है? मनोविश्लेषण के पिता के रूप में किसे वर्णित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सिगमंड फ्रायड। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में से कौन सा है? जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में से कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें इदम। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि है। व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें बाधा निराकरण। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें क्या बताइए, तो वो है रक्षात्मक यांत्रिकता। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है। एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नता को समझ सकता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें भारतीय संदर्भ में आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 के अनुसार एक व्यक्ति को पूर्ण बधिर यानी कि डीफ माना जाता है। पूर्ण बधिर मतलब एक व्यक्ति को जिसको बहरा माना जाता है, ठीक है। यदि बताइए, आगे चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दोस्तों यदि उसके दोनों कानों में सत्तर डेसिबल या उससे ज़्यादा की स्वर आवृत्तियों की श्रवण शक्ति यानी श्रवण शक्ति दोनों कानों में हो तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों एक नंबर का ऑप्शन है, वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें वे बच्चे जो विभिन्न प्रकार की अधिगम समस्याओं से ग्रसित रहते हैं उनके लिए अधिगम असक्षम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया?
वे बच्चे जो विभिन्न प्रकार की अधिगम समस्याओं से ग्रसित रहते हैं उनके लिए अधिगम असक्षम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? राइट आंसर हो जाएगा वो किया था दोस्तों सैमुअल किर्क ने। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, एक व्यवस्थित विज्ञान जो स्वयं और वातावरण के साथ समायोजन को प्राप्त करने के लिए नियम कानून और सिद्धांत प्रदान करता है कहलाता है। एक व्यवस्थित विज्ञान जो स्वयं और वातावरण के साथ समायोजन को प्राप्त करने के लिए नियम और कानून, नियम कानून और सिद्धांत प्रदान करता है कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दिमागी आरोग्यता। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है। क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य क्या है? तो वो है दोस्तों विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्न में से कौन सुधार, सुधार को सुझावा गया है? बताइए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्न में से किस सुधार को सुझावा गया है, सुझाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों खुली पुस्तक परीक्षा, सतत निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, सामूहिक कार्य मूल्यांकन। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के बाद कक्षा कक्ष, कक्षा कक्ष प्रभावित है क्योंकि शिक्षा का अधिकार विद्यालय में कक्षा की औसत आयु को प्रभावित नहीं करता। राइट आंसर इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल है? तो क्या शामिल है? तो दोस्तों विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक एवं संकलनात्मक आकलन का प्रयोग करना। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से भिन्न विधि यह है, तो बताइए भिन्न विधि कौन सी है इनमें से, चार में से बताना है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें भाषण विधि। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, भाषण विधि। आगे देखिए, इसमें भाषण विधि अन्य से अलग है। आगे देखिए, संज्ञानात्मक प्रक्रिया जिसे चिंतन के नाम से भी जाना जाता है तब होता है जब कोई व्यक्ति कला संबंधी साहित्य, वैज्ञानिक या प्रायोगिक समस्याओं से संभावित विविध समाधानों के बारे में मुक्त रूप से विचार करता है। बताइए क्या आएगा खालिस्तान में? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? वो है दोस्तों अपसारी। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सीखने के प्रतिफलों को संज्ञानात्मक कठिनाई वाले बच्चे हेतु किया जा सकता है। सीखने के प्रतिफलों को संज्ञानात्मक कठिनाई वाले बच्चे हेतु किया जा सकता है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बौद्धिक रूप से चुनौती वाले बच्चों हेतु लचीला बनाया जा सकता है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उनतीस नंबर का प्रश्न, नकारात्मक दृष्टिकोणों का वर्णन करते हुए सॉरी नकारात्मक दृष्टिकोणों का वर्णन करने के लिए किस पद का उपयोग किया जाता है जिसे लोग उनके लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति के लिए करते हैं? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लिंग भेद। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से इमोशनल इंटेलिजेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों वो है डेनियल गोलमैन। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब अपन दोस्तों हिंदी के प्रश्न करेंगे, ठीक है। तीस प्रश्न हिंदी के देखते हैं, हिंदी में आपके कितने प्रश्न सही होते हैं, फटाफट देखना दोस्तों। सबसे पहले इकतीस से पैंतीस तक अपन को गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है। तो यहाँ पर अपन गद्यांश है वो नहीं पढ़ रहे हैं, डायरेक्ट चल रहे हैं, ठीक है। देखिए, उल्लेखनीय में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? तो कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? तो दोस्तों उल्लेख प्लस अनीय, तो राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, पर्यायवाची का सॉरी प्रसिद्ध का पर्यायवाची चुनिए, बताइए प्रसिद्ध का पर्यायवाची क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रख्यात, दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, नदी शब्द का बहुवचन होगा, तो दोस्तों नदी शब्द का बहुवचन है वो क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नदी का हो जाएगा नदियां, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पुण्य शब्द का विलोम होगा, बताइए पुण्य शब्द का विलोम है वो क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पुण्य का क्या हो जाएगा? पाप, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, आंसू का तत्सम रूप होगा, तो दोस्तों आंसू तो तद्भव है, ठीक है, और अश्रु हो जाएगा इसमें वो क्या हो जाएगा? ये तत्सम रूप हो जाएगा, और वो भी कौन सा होगा? तो वो भी दोस्तों पहला, जिसमें छोटी उ की मात्रा उ की मात्रा लगी हुई है, ठीक है, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। छत्तीस से चालीस तक अपने को वापस पद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है। तो यहाँ पर देखिए, जगत शब्द में लिंग है, तो दोस्तों जगत शब्द में कौन सा लिंग है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों पुल्लिंग, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, विकृति में उपसर्ग है, विकृति में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें दोस्तों वी उपसर्ग है। आगे देखिए, इक प्रत्यय है, तो इक प्रत्यय किसमें लगा हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रत्येक में, ठीक है, प्रत्येक। तो दोस्तों इसमें एक प्रत्यय लगा हुआ है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, मैं सॉरी नहीं नहीं नहीं, ये तो प्रति प्लस एक है प्रत्येक, ठीक है। इसमें देखिए आत्मिक, आत्मिक, ठीक है, तो दोस्तों आत्म प्लस एक यानी कि आत्मिक, तो इसमें एक प्रत्यय लगा हुआ है आत्मिक में, तो इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, वे सर्वनाम है, वे, वे शब्द जो सर्वनाम है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अन्य पुरुष पुरुषवाचक, राइट आंसर इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें निम्न में क्रिया शब्द है, निम्न में क्रिया शब्द है, तो क्रिया शब्द कौन से है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कर्ता, ठीक है, राइट आंसर इसमें करना, क्या हो जाएगा? करना, तो इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, अंधा होना मुहावरे का अभिप्राय है। अंधा होना मतलब दोस्तों विवेक भ्रष्ट होना। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अंधे के हाथ बटेर लगना लोकोक्ति का सही अर्थ है। तो लोकोक्ति का सही अर्थ क्या हो जाएगा? बिना मेहनत के ही उपलब्धि होना। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बिना मेहनत के ही उपलब्धि होना। आगे देखिए, जो ज्ञानी होते हैं उनका सभी सम्मान करते हैं, इस वाक्य में इनमें से कौन सा उपवाक्य है? जो ज्ञानी होते हैं उनका सभी सम्मान करते हैं, इस वाक्य में इनमें से कौन सा उपवाक्य है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें विशेषण उपवाक्य। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वह अचानक चला गया, इस वाक्य में इनमें से क्या है? वह अचानक चला गया, इस वाक्य में इनमें से क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें दोस्तों रीतिबोधक क्रिया विशेषण है, ये रीतिबोधक क्रिया विशेषण। आगे देखिए, राजस्थानी शब्द बासेड़ों का हिंदी अर्थ क्या है? तो बासेड़ों का हिंदी अर्थ क्या है? तो वो है दोस्तों बासी भोजन। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, किस क्रमांक के वाक्य में सही विराम चिन्ह लगा है? तो सही विराम चिन्ह किसमें लगा हुआ है? तो दोस्तों देखिए, श्याम तुम आ गए, दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द समूह का विकल्प छाटिए। अशुद्ध शब्द समूह का विकल्प अपने को यहाँ पर छाटना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए षड्यंत्र, ज्योत्सना और श्राप, ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है यहाँ पे ज्योत्सना वाला, ठीक है, और बाकी सारे गलत दे रखे हैं। राइट आंसर इसमें तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द कौन सा है? शुद्ध शब्द अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आगामी, आगामी है वो शुद्ध शब्द दे रखा है, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, त्रिकालदर्शी किसे कहते हैं? त्रिकालदर्शी है वो दोस्तों किसे कहते हैं? तो ये जो तीनों कालों के बारे में जानता हो उसे त्रिकालदर्शी कहते हैं। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, आवश्यकता से अधिक धन संपत्ति एकत्रित न करना वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है। आवश्यकता से अधिक धन संपत्ति एकत्र न करना, बताइए कौन सा सार्थक शब्द है इसके लिए? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपरिग्रह। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, अपरिग्रह। आगे देखिए, खेल विधि को प्रचलित करने का श्रेय है। खेल विधि को प्रचलित करने का श्रेय किसे जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हेनरी कोल्डवेल कुक को जाता है। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सभी साहित्यिक विधाओं में लेखन की कुशलता विकसित करना। राइट आंसर इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें बहुभाषिक कक्षा में शिक्षक में इतनी योग्यता अवश्य हो कि वह बहुभाषिक कक्षा में शिक्षक में इतनी योग्यता अवश्य हो कि वह कि वह बताइए कि वह विभिन्न भाषाओं में पाठों की विषय वस्तु का शब्दांश शब्दांश अनुवाद कर सके। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौपन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, समस्या हल करने के कौशल को विकसित करने के लिए छात्रों को प्रोत्साहित करते करते हुए शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? बताइए। समस्या हल करने के कौशल को विकसित करने के लिए छात्रों को प्रोत्साहित करते हुए शिक्षक को निम्नलिखित में से बचना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों छात्रों को निर्देशात्मक संकेत प्रदान करना। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में बच्चों की भाषा संबंधित त्रुटियां नहीं है। निम्न में से बच्चों की भाषा संबंधित त्रुटियां नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है पाठ्य पुस्तक को ग्रहण करने में। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें भाषा की पाठ्य पुस्तकों में दिए गए अभ्यास, दिए गए अभ्यास दोस्तों बच्चों को चीज़ों को परखने, गहराइयों से जुड़ने और व्यापक अनुभव स्तर से तादात्म्य का अवसर देते हैं। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से सर्वाधिक प्रभावी शिक्षण सामग्री कौन सी है? सहायक शिक्षण सामग्री है, कौन सी है? सर्वाधिक प्रभावी सहायक शिक्षण सामग्री कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें दृश्य श्रव्य शिक्षण सामग्री, दृश्य श्रव्य शिक्षण सामग्री। राइट आंसर इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मूल्यांकन की दृष्टि से प्रश्न कितने प्रकार का होता है? प्रश्न है वो कितने प्रकार का होता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें प्रश्न है ये प्रकार का होता है तीन प्रकार का। ठीक है, राइट आंसर इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। सतत मूल्यांकन का निहितार्थ क्या है? तो बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, छात्र की भाषा शिक्षण में कमजोरी के कारणों या अधिगम की कठिनाइयों के कारण की जानकारी, सॉरी कारणों की जानकारी किसके माध्यम से की जाती है? किसके माध्यम से की जाती है? तो दोस्तों ये निदानात्मक परीक्षण से की जाती है। राइट आंसर इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए इकसठ से पैंसठ तक अपने को प्रश्नों का उत्तर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इकसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए देखिए तस्य विवाह से द्वितीय तृतीय वा दिवसे इत्यत्र अवयव पदम किम? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें वाह। तो इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मुझे संस्कृत कम आती है इसलिए आपको स्क्रीन पे ज़्यादा ध्यान देना है। ठीक है, देखिए आगे, रक्षा सूत्रम इतस्यस्मिन् पदे कै समासे, बताइए रक्षा सूत्रम में कौन सा समास है? राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दोस्तों इसमें तत्पुरुष समास, रक्षा का सूत्र, ठीक है। आगे देखिए, देखिए अवतार्यत इसमिन पदे मूल धातु मूल धातु का है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें त्रि, तो इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पालयन इत्यत्र कह प्रत्यय, पालयन इत्यत्र कह प्रत्यय, राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें बताइए कौन सा, तो वो है दोस्तों इसमें श्रित, तो इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए युद्धाय इत्यत्र का विभक्ति, युद्धाय इत्यत्र का विभक्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें चतुर्थी, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छियासठ से सत्तर तक अपने को गद्यांश का उत्तर देना है, अपन डायरेक्ट चल रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए भवती इतस्य विधि लकारे रूपम भवती, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों भवेत। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए जानंती इति पदे मूल धातु का है, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों कौन सी धातु, तो दोस्तों क्या धातु। आगे देखिए इसमें मार्गदर्शक है इतस्य पदस्य स्त्रीलिंग रूप भवती, बता बताइए दोस्तों इतस्य पदस्य स्त्रीलिंगे रूपम भवती, राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो वो है मार्गदर्शिका, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए धर्म है इति पदस्य विलोम शब्द है क्या, राइट आंसर इसमें अधर्म है, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए तदा प्रायशः जनानाम मनसी इत्यत्र बहुवचनार्थम पदम किम, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है जनानाम, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए जननी जन्म भूमिश्च अपि गरियसी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है कौन सा, तो दोस्तों वो हो जाएगा स्वर्गात, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए अश्वेन नृत्यते कृतवाच्य किम, राइट आंसर हो जाएगा वो है अश्व है नृत्यति। नेक्स्ट शुद्ध वाक्य चिन्हित, शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा है इसमें, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए संस्कृता वेलनम भारतवासिना न शोभते, तो इसका राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए शुद्धम वाक्यम नास्ति, बताइए शुद्धम वाक्य नास्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है सीता पृष्ठम कुब्जा वर्तते, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए प वर्ण से उच्चारण स्थानम अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें ओष्ठो, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अधः घटिकां दृष्ट्वा संस्कृत भाष्य समयं चित्वा कार्यक्रमम् उत्तरपुस्तिकाया लिखत। विद्यालय मुख्यातिथि वादने आगमिष्यति। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे कितने बज रहे हैं बताइए। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दस है। तो इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए, मित्राणि पठंती, मित्राणि पठंती राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है चत्वारि मित्राणि पठंती, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कस्मिन अलंकारे मिथ्यागानम भवति, कस्मिन अलंकारे मिथ्यागानम भवति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भ्रांतिमान। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, परम त्व भ्राता वार्तामेव न शृणोति अस्मिन वाक्ये सर्वनाम पदम किम। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है तव, दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जगण तगण जगण रगणा कस्मिन छंदे भवति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें वंश, ठीक है वंश। तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन का प्रकार नहीं है, मूल्यांकन का प्रकार कौन सा नहीं है, तो वो है दोस्तों मानक, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मानक। आगे देखिए, शिक्षक दिवस आयोजनीय, शिक्षक दिवस आयोजनीय राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों अपना इसमें अध्यापकस्य महत्वं प्रतिपादितुम। तो इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कस्मिन विकल्पे भाषा शिक्षकाय मूल्यांकनस्य अवसरं प्राप्तं भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है कौन सा, तो वो है दोस्तों इसमें सर्वे, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पाठ्य पुस्तकस्य उद्देश्य यानी संति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें उपयुक्तानि त्रीणि अपि। तो इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, भाषा ध्यानार्थम अंतिम प्रयत्नो भवति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें लेखनम। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संस्कृत शिक्षण संस्कृत शिक्षणस्य श्रव्य साधनम अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें आकाशवाणी, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संस्कृत शिक्षणस्य उद्देश्यम अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए रचनात्मकम सर्जनात्मकम ज्ञानात्मकम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, शिक्षा इति शब्द से उत्पत्ति केन अभवत, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सिख धातुना। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किम शिक्षण सूत्रम उपयुक्तम वर्तते, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें स्थूलात सूक्ष्म प्रति। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, प्राथमिक स्तरे पद्य शिक्षण से विधि न अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें व्याख्या विधि। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो कंप्लीट मॉडल पेपर है वो करवा दिया है। प्रश्न कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर आपने पिछली जो और भी कई मॉडल पेपर हैं वो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Reet Sst Model Paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछली क्लासें वो ज़रूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।